Walk all over you.
ये बात है the amazing Spiderman comic की इशू 238 की, जब स्पाइडरमैन छोटे मोटे चोर चक्कू में से एक जॉर्ज हिल के पीछे पड़ा था और उसे कानून के हवाले करने के लिए, उसे पकड़ने के लिए उसका पीछा कर रहा था। स्पाइडरमैन के हाथों से बचने के लिए वो बेचारा भागते भागते एक अंधेरे अंडरग्राउंड नाले में घुस गया था, मगर स्पाइडरमैन तब भी उसके पीछे था और स्पाइडरमैन से अपने आप को बचाते छुपते छुपाते वो एक सीक्रेट चेम्बर में घुस गया था जो इतना अंधेरा था कि कुछ दिखाई भी नहीं दे रहा था और वो बस सोच ही रहा था कि काश यहाँ कोई लाइट होती। तो तभी उसे एक लाइट की स्विच मिली और जैसे ही उसने लाइट्स ऑन किया तो देखा कि हर तरफ ग्रीन गॉब्लिन की चीजें पड़ी हुई है। सो HeyFreaks, स्वागत है आप लोग हमारे चैनल में। टाइटल से आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा कि आज हम लोग जानने वाले हैं hobgoblin के बारे में, क्योंकि सभी इस बात पे यकीन रख रहे हैं कि पीटर पार्कर का दोस्त ned आगे जाके स्पाइडरमैन के यूनिवर्स में hobgoblin बनने वाला है और हो सकता है कि no way home में ही वो बन जाए, क्योंकि कॉमिक्स में, कार्टून्स में भी उसका नाम इस कैरेक्टर से जुड़ा हुआ है, लेकिन टेम्पोररीली। लेकिन असली सवाल ये है कि कैसे, क्योंकि एक से ज्यादा लोग hobgoblin बन चुके हैं और आखिर वो पहला और ओरिजिनल बंदा कौन था जो सबसे पहली बार साल 1983 में एज ए hobgoblin दिखा था, जिसने ग्रीन गॉब्लिन की जगह लेने के लिए, बल्कि ग्रीन गॉब्लिन से भी बेहतर एक गॉब्लिन बनने के लिए इस hobgoblin वाले कॉस्ट्यूम को उठाया था। तो चलिए जानते हैं डिटेल में इसकी कहानी। तो बिना किसी हिचकिचाहट के शुरू करते हैं आज की वीडियो। जब उस छोटे मोटे क्रिमिनल जॉर्ज हिल ने उस सीक्रेट चेंबर की लाइट्स जलाई थी, तब उसे पता चला था कि ये जगह ग्रीन गॉब्लिन की सीक्रेट हाइडआउट्स में से एक थी। और क्योंकि ग्रीन गॉब्लिन एक नॉर्मन ऑसबॉर्न उस वक्त रिसेंटली मर चुका था, तो इस सीक्रेट हेडक्वार्टर का मालिक अब कोई नहीं था। और वही छुप के स्पाइडरमैन के हाथों से बच जाने के बाद वो तुरंत जाके अपने बॉस को सब कुछ बताता है और ग्रीन गॉब्लिन के हेडक्वार्टर से मिली सारी जर्नल्स भी उसे दिखाता है और अपने बॉस को ग्रीन गॉब्लिन को उस हाइडआउट में ले आता है। वो सारे कॉस्ट्यूम्स, पंपकिन बॉल्स और सारे टेक्नोलॉजीज जो वो लोग न्यूज़पेपर्स में देखते थे वो सब अब उनके सामने था, जो सब देख के उसका बॉस इनक्रेडिबल बोल के ऑर्डर देता है कि ये सारी की सारी चीजें मुझे वैन में चाहिए, सब कुछ जल्दी से लोड करो और ध्यान रखना कि सब कुछ निकाल लेने के बाद ना ही हमारे बारे में और ना ही इस जगह के बारे में किसी को पता चलना चाहिए। और अपने बॉस के ऑर्डर के मुताबिक सब कुछ लूट लेने के बाद वो लोग पूरे जगह को आग लगा देते हैं, जिससे कि किसी को कोई ट्रेस ना मिले। एंड then वो दोनों अपने लोड किए हुए वैन को अपने अड्डे पे ले आके खाली करते हैं और वो बॉस वैन से निकल के कहता है कि जाओ इस वैन को भी अब ठिकाने लगा दो और ध्यान रखना कि किसी को भी कोई सुराग ना मिले और ना ही कोई मेरे नाम तक पहुंचे। और जॉर्ज स्वैग के साथ कहता है कि चिंता मत करो बॉस, कोई सुराग आपको छू भी नहीं पाएगा।
बिना जाने कि बेचारे के साथ आगे क्या होने वाला है, क्योंकि थोड़ी दूर वैन को लेके जाते ही उसका बॉस एक बटन दबाता है और अपने पार्टनर के साथ पूरे गाड़ी को उड़ा देता है। जिसके बाद वो अपने अपार्टमेंट में आता है और सारी रात जग के ग्रीन गॉब्लिन के बारे में सारी जर्नल्स पढ़ के नॉलेज इकट्ठा करता है और ये भी समझता है कि नॉर्मन ऑसबॉर्न एक्चुअली कितना बड़ा क्रेजी आदमी था। और then वो ग्रीन गॉब्लिन के सूट को, टेक्नोलॉजी को, वेपन्स को और ग्लाइडर को रीडिजाइन करता है और कुछ कुछ मॉडिफिकेशंस भी और प्रोसेसिंग करके ग्रीन गॉब्लिन से भी ज्यादा डरावना दिखने वाला एक मास्क बना के मरे हुए नॉर्मन ऑसबॉर्न के लेगेसी को अपने अंदाज में आगे बढ़ाने के लिए वो बन जाता है एक नया और डिफरेंट गॉब्लिन, द hobgoblin. मगर एक्चुअली ये चीजें उसके लिए काफी नहीं थी। उसे ग्रीन गॉब्लिन एके नॉर्मन ऑसबॉर्न के सारे टेक्स, नॉलेज और पावर्स चाहिए थे, क्योंकि उसका मानना था कि अब वो दिखाएगा कि इन ताकतों और हथियारों के साथ क्या किया जा सकता है। एंड फिर क्या अपने ग्लाइडर में निकल पड़ा और नॉर्मन ऑसबॉर्न के इंडस्ट्रीज पे चोरी करने, मगर अनफॉर्चुनेटली स्पाइडर सेंस के इशारों पे उछल के स्पाइडरमैन वहां पहुंच गया था। और यही पहली बार था जब hobgoblin के साथ स्पाइडरमैन का आमना सामना हुआ था। और स्पाइडरमैन एंट्री मार के हैरान होके ये कहता है कि पता नहीं कि तुम कौन हो, मगर अगर तुम्हें ग्रीन गॉब्लिन बनना है तो शायद तुमने गलत रंग चुना है। मगर इस तरफ hobgoblin को पता था कि वो इस वक्त स्पाइडरमैन से लड़ने के लिए तैयार नहीं है, वो उतना ज्यादा प्रिपेयर्ड नहीं है और इसीलिए वो वहां से भागने लगता है और स्पाइडरमैन उसका पीछा करने लगता है। और बहुत कोशिश और भागम भाग के बाद लकीली एक गैस लाइन hobgoblin के फेंके हुए बॉम्ब से ब्लास्ट हो जाने के कारण स्पाइडरमैन बिजी हो जाता है और वो फाइनली भाग पाता है। मगर इस पहली बार से उसे एहसास हो गया था कि एक आम आदमी बन के स्पाइडरमैन से लड़ना लगभग नामुमकिन सा है। लेकिन आखिर नॉर्मन ऐसा कैसे कर लेता था? और इसी सवाल का जवाब ढूंढते ढूंढते उसे फाइनली ग्रीन गॉब्लिन सीरम के बारे में पता चला और उसने ग्रीन गॉब्लिन सीरम को और भी ज्यादा मॉडिफाई करके बनाने की कोशिश किया। अब ग्रीन गॉब्लिन सीरम बन तो गया था, मगर एक बड़ा सा एक्सप्लोजन होके उसके पूरे चेहरे पे और हाथों पे गिर गया और एक बड़ा एक्सीडेंट हो गया था। हालांकि एक अननोन आदमी ने उसे तुरंत ही जलते हुए घर से बाहर निकाल दिया था और जब उसका होश आया तब वो एक हॉस्पिटल में था जिसके चेहरे पे और हाथों पे पट्टी बंधी हुई थी और वो बहुत ही बुरी तरीके से घायल था। मगर वो फिर भी तुरंत वहां से निकल गया और अपने बेस में जाके hobgoblin के कॉस्ट्यूम को पहन लिया और निकल पड़ा। उसे अपने अंदर इतनी ताकत और एनर्जी और स्ट्रेंथ इसके पहले कभी महसूस नहीं हुई थी और वो निकल पड़ा था स्पाइडरमैन से भिड़ने। मगर इस बार वो कमजोर नहीं था, उसके पास ग्रीन गॉब्लिन की तरह लाजवाब स्ट्रेंथ थी जिसके जरिए उसने स्पाइडरमैन को अच्छी टक्कर तो दी, मगर अफसोस कि ये इनफ नहीं था। और कुछ देर बाद वो हार ही गया था। और इसके बाद जब स्पाइडरमैन ने गुस्से में उसका नकाब उतारा तो उसे पता चला कि ये hobgoblin एक्चुअली एक छोटा मोटा क्रिमिनल लेफ्टी डोनोवन है।
जो देख के लिटरली स्पाइडरमैन को यकीन नहीं हुआ और उसने पूछा कि तुम में इतनी ताकत कहाँ से आई, जिसके जवाब में लेफ्टी ने कहा कि उसके बॉस ने उसके अंदर नॉर्मन की सीरम इंजेक्ट की है और उन्हें बोला था कि ये सीरम उसे अनबीटेबल बना देगी और इससे वो स्पाइडरमैन को हरा पाएगा, मगर ऐसा नहीं हुआ। और ये सब सुन के जैसे स्पाइडरमैन ने उसके बॉस का नाम पूछा, लेफ्टी डोनोवन के ग्लाइडर ने तुरंत ही उसे अपने आप ही खींच के स्पाइडरमैन से दूर ले गया और लेफ्टी को तुरंत ही मार डाला। दिन जब लेफ्टी के बॉडी को ले जाया जा रहा था तब हमें पता चला कि एक्चुअली रियल hobgoblin तो हॉस्पिटल से छूट के अपने बेस में ही था और उसने जानबूझ के लेफ्टी को हिप्नोटाइज करके उसके बॉडी में सीरम डाल के hobgoblin बना के भेजा था स्पाइडरमैन से लड़ने। और ये जस्ट एक टेस्ट था, किसी एक्सपेरिमेंट के चूहे की तरह उसने सीरम का टेस्ट करने के लिए लेफ्टी को भेजा था स्पाइडरमैन से लड़ने और ये देखने कि ये सीरम कितना सही है। जिसके बाद वो ध्यान से अपने सीरम के कमियों को दूर करता है, उसे और भी स्ट्रॉन्ग और परफेक्ट बनाता है और अपने बॉडी में इंजेक्ट करके सुपर स्ट्रेंथ के साथ hobgoblin बन के फाइनली अपना इविल कांड शुरू करता है। और सच में वो नॉर्मन ऑसबर्न के ग्रीन गॉब्लिन की तरह ही क्रेजी था, मगर आगे जाके जल्द ही hobgoblin ये नोटिस करता है कि एक रिपोर्टर ned लीड्स, हाँ यही ned, यही ned उसकी सीक्रेट आइडेंटिटी जान गया है कि hobgoblin कौन है, जो कि अभी तक किसी को नहीं मालूम थी। जब hobgoblin स्पाइडरमैन से लड़के अपने बेस में वापस गया था तब ned ने उसका पीछा किया था और यही से उसे सीक्रेट आइडेंटिटी पता चली थी। लेकिन अफसोस कि सातिर hobgoblin तुरंत ही ned को पकड़ लेता है और उसको भी लेफ्टी की तरह ब्रेन वॉश करके अपने टीम में लेके उसे भी इंजेक्ट करके तीसरा hobgoblin बना देता है, जिससे कि hobgoblin ned को hobgoblin बना के अपने ज्यादातर काम करवा सके और खास करके खतरों वाले कांड। और एक्चुअली यही होता है, आगे से यही ned लीड्स ही hobgoblin का कॉस्ट्यूम पहन के hobgoblin के काम करता है, स्पाइडरमैन से लड़ता है और बड़े-बड़े मॉब से लेके क्राइम लॉर्ड्स के खतरनाक मीटिंग में भी वो ही डील करने जाता है। मतलब एक्चुअल hobgoblin ने लिटरली ned लीड्स को अपना पपेट बना लिया था और अपने जगह हर जगह उसे ही भेजता था। और ऐसे ही सालों तक सभी के नजरों में ned ही hobgoblin था, बिना ये जाने कि असली hobgoblin तो अपने बिल में छुपा है। और बीच में तो एक बार ओरिजिनल hobgoblin ने फ्लैश थॉमसन को भी hobgoblin बना के सभी के सामने उसे hobgoblin साबित कर दिया था, क्योंकि फ्लैश ने टीवी पे एक बार hobgoblin के बारे में बहुत बुरा भला कहा था और ये उसका बदला था। मगर इसके बाद फर्स्ट जैक ओ लैंटर्न यानी जेसन ने आगे जाके hobgoblin को मार डाला था, जो hobgoblin एक्चुअली ned था, बिना ये जाने कि असली hobgoblin तो बेस में रहता है। और ned को मार के जेसन ने hobgoblin का नाम और कॉस्ट्यूम ले लिया था और पांच बार hobgoblin बन के घूम रहा था। मगर असली hobgoblin को जेसन के कारनामे as a hobgoblin insulting लग रही थी, उसके कान hobgoblin के नाम को खराब कर रहा था, ऐसा फील हो रहा था उसे, और इसीलिए उसने आगे जाके जेसन को मार डाला। एंड फाइनली दोबारा असली hobgoblin बन के मैदान में उतरा। और हमें पता चला था कि असली hobgoblin तो रॉडरिक किंग्सली नामक एक एक्स फैशन डिजाइनर है। ये वही किंग्सली था जिसे पहली बार एक आम इंसान के रूप में साल 1980 की द स्पेक्टेकुलर स्पाइडरमैन comic के इशू 343 में देखा गया था, जो न्यूयॉर्क के सिटी का एक फैशन डिजाइनर था, मगर उसके गंदे इरादों वाले बिजनेस टैक्टिक्स, इनलीगल तौर तरीके के कारण उसकी फैशन इंडस्ट्री एक फैशन इंडस्ट्री से कुछ ज्यादा बन गया था। और इसी चक्कर में उसका एक राइवल मैडम बेलाडोना से उसका पंगा हो गया था और किंग्सली के एक प्रदर्शनी में मैडम बेलाडोना उसे बर्बाद करने आ गई थी, लेकिन लकीली स्पाइडरमैन ने बेलाडोना को रोक लिया था और इससे किंग्सली वहां से बच के भाग पाया था। और इसी के बाद किंग्सली सीक्रेटली चोरों चक्कों के साथ काम करने लगा था और वो इतना कमीना और शातिर था कि वो जितना हो सके अपने आप को लफड़ों से दूर रखने की कोशिश करता रहता था, जिससे कि हर एक कांड हो लेकिन उसका नाम ना आए, कोई ऐसा क्लू ना छूटे जिससे कि उसका नाम बाहर आए। और इसीलिए hobgoblin बनने के बाद भी वो ज्यादातर अपने जगह पे किसी और को hobgoblin बना के भेजता था। इतना कि उसने तो कई बार अपने जगह अपने खुद के भाई डेनियल किंग्सली को भी hobgoblin बना के भेज चुका है। और एक्चुअली कहा जाए तो इस हिसाब से डैनियल किंग्सली भी hobgoblin का एक दावेदार है। और किंग्सली एक शातिर विलेन होने के साथ साथ एक बेटर hobgoblin सीरम के कारण ताकत में भी वो कुछ हद तक ग्रीन गॉब्लिन से ज्यादा ताकतवर है, कुछ हद तक। और hobgoblin तो अपने उंगलियों से और हाथों से लेजर भी फायर कर सकता है। सो आई होप आप लोगों को इस कहानी से डिटेल में समझ में आ ही गया होगा कि hobgoblin कौन है और ned लीड्स कैसे hobgoblin बना था। और अगर आप लोगों को ग्रीन गॉब्लिन की पावरफुल वर्जन के बारे में जानना है तो ऊपर वाले वीडियो में क्लिक कर सकते हो। और अगर आप लोगों को डॉक्टर ऑक्टोपस के बारे में कुछ खास बातें जाननी है तो नीचे वाली वीडियो आपके लिए ही है। सो फिर मिलेंगे एक और वीडियो में एक और मजेदार कंटेंट के साथ, और तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टे सेफ, अपना और अपने फैमिली का ख्याल रखना और दूसरे बच्चों को हमें मदद करना, because you are a freaking superhero.